Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So guys start करते हैं वेक्टर का लेक्चर नंबर थर्ड। और वेक्टर में लास्ट क्लास में हम लोग डिस्कस कर रहे थे कोप्लेनर वेक्टर। ओके, तो लास्ट क्लास में जहाँ से हमने छोड़ा था वहीं से हम आगे बढ़ेंगे। तो कोप्लेनर वेक्टर के लिए मैंने आपको कुछ रिजल्ट्स बताए थे कि एक ही प्लेन में लाई करने वाले जो वेक्टर होते हैं वो क्या होते हैं, कोप्लेनर वेक्टर होते हैं। और मैंने ये कहा था कि अगर तीन वेक्टर हैं, सो दो वेक्टर, तीन वेक्टर आपस में मिलके, तीनों कोप्लेनर वेक्टर मिलके आपस में रिजल्ट ज़ीरो प्रोड्यूस कर सकते हैं, मगर दो कोप्लेनर वेक्टर मिलके कभी रिजल्ट ज़ीरो प्रोड्यूस नहीं कर सकते हैं। ओके, दो कोप्लेनर वेक्टर मिलकर के रिजल्ट ज़ीरो प्रोड्यूस नहीं कर सकते हैं, बट थ्री कोप्लेनर वेक्टर हैं। तो मैंने आपको बताया था कि if three vectors, vector A vector B vector C, then x vector A plus y vector B plus z vector C equal to zero, ये ज़ीरो हो सकता है कि तीनों वेक्टर मिलकर के रिजल्ट को ज़ीरो प्रोड्यूस कर सकते हैं, where x comma y comma z all non zero, all non zero मतलब इन नॉन ज़ीरो होंगे। क्लियर हो गया। और नॉन कोप्लेनर के लिए मैंने बताया था कि अगर नॉन कोप्लेनर हैं, अगर नॉन कोप्लेनर हैं तो नॉन कोप्लेनर में तीन वेक्टर कभी रिजल्ट ज़ीरो प्रोड्यूस नहीं कर सकते, फिर आपको चार वेक्टर लगेंगे। कितने वेक्टर लगेंगे? चार वेक्टर। तो इन केस अगर ये नॉन कोप्लेनर है और कोई आपसे कह रहा है कि नॉन कोप्लेनर होने के बावजूद x vector A plus y vector B plus z vector C equal to zero है, ओके, इसका मतलब क्या होगा, x equal to y equal to z, all तीनों क्या होंगे, ज़ीरो होंगे, तीनों क्या होंगे, ज़ीरो होंगे। देन मैंने आपको एक चीज़ जो बताई कि मैंने कहा था कि आप किसी भी आ, कल मैंने एग्जांपल दे करके कहा था कि आपके पास ये कोई वेक्टर है, suppose this is vector R, तो आप इसको कई सारे वेक्टर के लीनियर कॉम्बिनेशन में लिख सकते हैं। याद आ गया आपको? So R vector is the linear combination of, so x times of vector A, x times of vector A plus y times of vector B, ये वेक्टर बी है, ओके, तो इसका सम टाइम्स ले लेंगे वाई, ये वेक्टर सी है plus z time of vector C. Clear, any problem? ठीक है ना। अच्छा, एक और चीज़ आपको बता दी जाए लास्ट में, जो कोरेलरी है, कोरेलरी, कोरेलरी जो है, कोरोलरी वन और कोरोलरी टू, दो मतलब कोरोलरी मतलब एक स्मॉल रिजल्ट जो कि एक बड़े रिजल्ट से डिडक्ट होता है। ओके, तो आ, पहली कोरोलरी तो वही है, मैं रिपीट कर देता हूँ, जो फर्स्ट कोरोलरी है वो वही है जो हमने पढ़ ली है। If three vectors vector A and vector B vector C are non coplanar, अगर तीन वेक्टर हैं vector A vector B vector C कैसे हैं ये, नॉन कोप्लेनर है ना।
अगर ये नॉन कोप्लेनर हैं तो आपस में जब एक प्लेन में ही नहीं है तो ज़ीरो कैसे करेंगे? कभी नहीं कर सकते। स्टिल मतलब कि यदि एक प्लेन में है तो x vector A plus y vector B plus z vector C मतलब कि तीनों वेक्टर का कुछ ना कुछ हिस्सा, कुछ ना कुछ times where x y z are scalars x y z कोई कांस्टेंट है, कोई क्या है? कांस्टेंट है। तो अगर तीन वेक्टर हैं आपके पास तो पहली चीज़ ये ज़ीरो नहीं हो सकते अलग अलग प्लेन में है तो। ओके ज़ीरो नहीं हो सकते। इन केस यदि आपको कहा जा रहा है कि x vector A plus y vector B plus z vector C zero है ओके, तीनों वेक्टर का लीनियर कॉम्बिनेशन ज़ीरो है देन एक ही सिचुएशन बनती है x equal to y equal to z equal to zero यही सिचुएशन बनती है। फिर से मैंने बता दिया कोरेलरी के फॉर्म में। सेकेंड कोरेलरी मैं स्टेट करता हूँ बेटा, क्या है सेकेंड कोरेलरी कह रहा है कि अगर कोई दो वेक्टर वेक्टर ए और वेक्टर बी है, ये देखिए, कोई दो वेक्टर हैं, एक वेक्टर ए यूँ गया हुआ है और एक वेक्टर बी ऐसा गया हुआ है, ओके? अब आप वेक्टर ए और वेक्टर बी के कॉम्बिनेशन से, लीनियर कॉम्बिनेशन से एक तीसरा वेक्टर बना रहे हो। Suppose this is the third vector, okay? इसका कुछ भी आप नाम ले सकते हो, लाइट आर ले लो। और ये वेक्टर क्या है? इन दोनों के कोप्लेनर है, मतलब some times of vector A and some times of vector B. So it is x times of vector A and y times of vector B. मतलब ये जो वेक्टर आर है ये ए और बी का क्या है? लीनियर कॉम्बिनेशन है, लीनियर कॉम्बिनेशन है। तो सवाल उठता है कि आर जो है इसी एक्स और वाई के, ए और बी के प्लेन में होगा कि किसी अनदर प्लेन में होगा? आंसर है उसी प्लेन में होगा, क्योंकि एडिशन से जो वेक्टर जनरेट होता है वो उसी प्लेन में होता है जिस प्लेन में आपके मेन दोनों वेक्टर रहते हैं। क्लियर हो गया? एडिशन से जो वेक्टर जनरेट होगा वो सेम प्लेन में रहेगा, तो यहाँ पे आर भी उसी प्लेन में रहेगा। क्लियर है बच्चों? चलिए, तो अब थोड़ा सा हम अभी वेक्टर वेक्टर में थे, अब बच्चों हम एंट्री यहाँ से मानने वाले हैं। वेक्टर इन टू डायमेंशन लगभग चल ही रहा है, अब हम वेक्टर इन थ्री डायमेंशन में एंट्री करेंगे। तो सबसे पहले वेक्टर इन टू डी देख लेते हैं, देन इसके बाद हम वेक्टर इन थ्री डी देख लेंगे, जिससे कि आपको समझ में आ जाए बड़े अच्छे से। ओके, तो हालांकि अभी अपन ने जितना भी वेक्टर देखा, प्लेनर वेक्टर देखा, वो सबका सब टू डी में ही था, है ना। ये देखिए, जैसे ये सपोज ये डायरेक्शन, ये वेक्टर ए है और ये वेक्टर बी है, सो यहाँ से जो वेक्टर जाएगा vector R, so vector R may be written as x vector A plus y vector B, इसका लीनियर कॉम्बिनेशन। तो ये तो वेक्टर के टर्म्स में थी बात। अब टू डी में प्योर तरीके से चलता हूँ तो देखिए बच्चों क्या होता है, टू डी मतलब कि दो कोऑर्डिनेट एक्सेस, एक एक्स और एक वाई। तो ये एक्स एक्सेस दिया जाता है और ये वाई एक्सेस दिया जाता है। बेटा बैक साइड में यहाँ पे एक्स डैश लिखा जाता है और यहाँ पर क्या लिखा जाता है, वाई डैश। अब बेटा कुछ डेडिकेटेड यूनिट वेक्टर है, मतलब एक्स एक्सेस के टूवर्ड्स में एक कदम, क्या बोला जाता है बेटा, आई कैप। क्या बोला जाता है, आई कैप ओके तो दूसरा बेटा अगर दो कदम चल दोगे तो कितना बन जाएगा? टू आई कैप अगर तीन कदम चल दोगे तो कितना हो जाएगा? Three i cap so what is i cap i cap is unit vector unit vector along x axis along x axis ठीक है?
X
Unit vector along x axis ठीक है? मैंने अभी वाई इसको ले रखा है मोर क्लियर करने के लिए, क्योंकि अभी मेरे को जेड भी लेना आने वाले समय में तो थोड़ा सा मैं अपने डायग्राम को बदलूँगा। ये देखिए, अब आपको अच्छी पिक्चर क्लियर होगी। बेटा ये एक्स है और आपके स्क्रीन से बाहर की ओर निकलता हुआ बेटा ये वाई है। क्या है ये?
Y
वाई है, जो आपके स्क्रीन से बाहर की ओर निकल रहा है, ठीक है ना? और ये है ना, और ये पीछे वाला एरिया है, समझ रहे हैं आप लोग?
हाँ
है, और ये एक्स वाई है। अब देखिए ध्यान से, एक्स एक्सेस का जो यूनिट वेक्टर होता है उसको एक कदम के वेक्टर को हम क्या बोलते हैं? आई कैप। मतलब एक्स एक्सेस की डायरेक्शन क्या होती है? आई कैप। क्लियर हो गया? So what is i cap? I cap is unit vector along x axis, right और wrong?
Right
Okay, so i cap is unit vector along x axis, ये होता है। And here it is j cap, बेटा वाई एक्सिस के अलोंग ये वाई है ना, ये वाई है, और पीछे की तरफ क्या जाएगा बेटा? वाई डैश। क्या जाएगा पीछे की तरफ?
Y
वाई डैश, ठीक है। So this is j cap, ये क्या बन जाएगा अपने पास बेटा? जे कैप। क्या बन जाएगा बेटा? जे कैप। क्लियर है? सो, कोई जे कैप बोले, so what is j cap? J cap is same unit vector along y axis. अब देखिए, मान लीजिए आप ये ज़मीन पे बैठे हुए हैं, ये आपका फ्लोर है बेटा जिस पे आप बैठे हुए हैं, है ना, दिख रहा है आपको फ्लोर आपका जिस पे आप कहीं पर बैठे हुए हैं, और यहाँ पर आपकी चेयर रखी हुई है। मान लीजिए आपकी चेयर जो है इस क्वाड्रेंट में है, एक दो तीन, तो ये आपका हो गया थ्री आई कैप। कितना हो गया बेटा?
three I
थ्री आई कैप। और इधर पे आ जाइए आप, यहाँ पे one, three i cap, one two three, clear हो गया? फोर भी ले लीजिए, चलिए क्लियर हो गया। सो बेटा यदि मैं आपके कोऑर्डिनेट की बात करूं यहाँ पे, तो कोऑर्डिनेट क्या जनरेट होगा? थ्री कॉमा फोर। क्या जनरेट होगा?
three
एक्स में थ्री यूनिट है और वाई में कितने यूनिट है? फोर यूनिट है। क्लियर हो गया? तो एक्स एक्सिस में एक यूनिट का वेक्टर आई कैप है, तो बेटा थ्री यूनिट तक का वेक्टर कितना जनरेट होगा? थ्री आई कैप। और वाई एक्सिस में एक यूनिट का वेक्टर जे कैप है, तो बेटा फोर यूनिट का वेक्टर कितना जनरेट होगा?
four J
फोर जे कैप, बिल्कुल सही। तो ये वेक्टर हो जाएगा फोर जे कैप। अब मैं डायग्राम को अलग से बना रहा हूँ। ये देखिए बेटा, ये थ्री आई कैप है और इसके परपेंडिकुलरली ये कितना है बेटा? फोर जे कैप है कि नहीं है?
हाँ
क्लियर कि नॉट क्लियर? यस। अब देखिए बेटा, मैंने बताया था आपको by the law of vector addition, ये कंप्लीट वेक्टर जो होगा, ये कंप्लीट वेक्टर जो होगा, ये ओ विद रिस्पेक्ट टू, ये पॉइंट पी है बेटा सपोज, तो ये जो कंप्लीट वेक्टर होगा बाय ट्रायंगल ऑफ एडिशन से मैंने बताया था, resultant vector equal to sum of the successive vector, three i cap plus four j cap. आया कि नहीं आया?
क्लियर हो गया? तो देखा आपने क्या क्या सीखा। आपने ये देखा कि ये पॉइंट था, इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट क्या थे? Three comma four, three comma, और बेटा यहाँ से यहाँ तक का जो वेक्टर जनरेट हो रहा है ओपी बोलेंगे इसको। क्या बोलेंगे बेटा?
OP
OP, because ये पॉइंट पी है। So OP vector is equal to three i cap plus four J cap, ठीक है।
J
तो ओपी के इस वेक्टर को हम क्या बोलते हैं बेटा? Position vector of point P. क्या बोलते हैं?
position
Position vector of point P. So this is called position vector of point P, point P, ठीक है। तो पोजीशन वेक्टर पी का क्या हो जाएगा बेटा? Three i cap plus four J cap. तो मतलब सिंपली जो आपके पास पॉइंट हैं उनको आपको लिख देना है, three i cap plus four J cap. A है, बी है, तो ऐसा बन जाएगा। बोलिए क्लियर? अगर आप इसकी लेंथ निकालना चाहते हैं then that is called OP का मॉड। अच्छा, ओपी को आप सिंपल आर वेक्टर से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, कोई नोटेशन ले सकते हैं। So you can take it vector R या वेक्टर ए या वेक्टर बी, जो भी सहूलियत लगे। ओके, जनरली बेटा पी पॉइंट है तो इसे स्मॉल पी ही मानना चाहिए, समझ गए? स्मॉल पी मतलब वेक्टर का सिंगल नोटेशन स्मॉल लेटर से दिया जाता है। क्लियर कि नॉट क्लियर? अब बात कर लेते हैं ओपी का लेंथ कितना है। तो देखिए पाइथागोरस थ्योरम से आपने पढ़ा है बेटा ये लेंथ कितनी है? Three, vector three i cap है, बट लेंथ कितना, मैग्नीट्यूड कितना है? थ्री, इसका मैग्नीट्यूड कितना है? फोर। तो पाइथागोरस थ्योरम से ये कितना हो जाएगा? ओपी का मैग्नीट्यूड, ओपी वेक्टर का magnitude, it is simply called OP, okay, equal to under root of three square plus four square. Clear बन जाएगा, that is equals to five unit. ये इसका मैग्नीट्यूड आ गया। क्या आ गया इसका? ये मैग्नीट्यूड, ठीक है। अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि ओपी की डायरेक्शन का यूनिट वेक्टर बताइए, क्या बताइए? यूनिट वेक्टर। तो you know OP cap equal to vector OP, sorry vector OP upon magnitude of OP. Clear? Magnitude of OP. तो ओपी वेक्टर आपने कितना निकाला है? Three i cap plus four J cap, and mod of OP कितना आपके पास में? मॉड अभी फाइव निकाल लिया आपने, है ना, that is mod of three i cap plus four J cap. So देखिए बेटा यहाँ पे three i cap plus four J cap whole divided by five, now distribute it. So three upon five i cap plus four upon five J cap. Clear बेटा? So three upon five i cap plus four. ये क्या है बेटा? ये यूनिट वेक्टर के कंपोनेंट है। क्या है, किसके कंपोनेंट है? यूनिट वेक्टर के। किसके कंपोनेंट है? यूनिट वेक्टर के। आप फोकस कीजिए, अभी आपने जो कंप्लीट वेक्टर बनाया था वो कहीं यहाँ तक बनाया था, this is three comma four, ये कंप्लीट वेक्टर था, था कि नहीं था? इसका यूनिट वेक्टर इतना कहीं पे आएगा कि नहीं आएगा? आएगा ना। तो इसके जो कंपोनेंट, ये जो वेक्टर निकला that is called OP cap, और इसके कंपोनेंट थ्री कॉमा फोर है, मगर इसके जो कंपोनेंट निकले हैं वो निकले हैं कितने? Three upon five and four upon five. Clear कि नॉट क्लियर?
यूनिट के कंपोनेंट जो कहलाते हैं three upon five and four upon five. Clear है? बन जाएगा ना? हाँ। तो एक चीज़ याद रखिएगा, अभी आने वाली है बट बता देता हूँ मैं। बेटा जो फुल वेक्टर के लेंथ कंपोनेंट होते हैं उनको बोलते हैं डायरेक्शन रेशियोज। क्या कहलाते हैं? हाँ जी, तो डायरेक्शन रेशियोज, डायरेक्शन रेशियोज किसके लिए यूज होता है बेटा? फुल वेक्टर के length component. So I can write here length component of full vector, of full vector. बेटा फुल वेक्टर के लेंथ कंपोनेंट जो होते हैं यहाँ पे क्या होते हैं, कहलाते हैं direction ratios, and these are denoted by बेटा a small a small b small c. अगर थ्री डी में है तो small a small b small c, but two D में है तो स्मॉल ए और स्मॉल बी। जैसे यहाँ पर देखिए ये है अपने पास में ए इक्वल टू थ्री बनेगा और बी इक्वल टू क्या बनेगा बेटा, फोर बनेगा। क्लियर कि नॉट क्लियर? बट बेटा ये जो यूनिट वेक्टर के लेंथ कंपोनेंट होते हैं इनको हम बोलते हैं direction cosines. So what are direction cosines? Cosines. So direction cosines क्या होता है? Length component, length component of unit vector, length component of unit vector. तो बेटा इतना का लेंथ कंपोनेंट कितना है, थ्री बाई फाइव है एक्स का, और वाई कंपोनेंट कितना है, फोर बाई फाइव। बेटा इनको किससे डिनोट करते हैं हम लोग, एल एम एन से। किससे डिनोट करते हैं? थ्री डी चलने वाली है तो थोड़ी देर में एल, अभी एल और एम तो आपको दिख रहे हैं, अभी क्या आ जाएगा, एन भी आ जाएगा। क्या आ जाएगा, एन भी आ जाएगा। बोलिए क्लियर है? सो ये बेटा टू डी में रिप्रेजेंटेशन हो चुका है, बहुत आराम से हम टू डी को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। एक बार फिर से मैं इन जनरल बता देता हूँ बेटा, मान लीजिए ये वाई एक्सेस है, ये एक्स एक्सेस है, अभी मैंने वाई इधर ले लिया है। तो यदि अपने पास कोई क्वाड-, कोई पॉइंट है A comma B, A comma B, this is point P. So बेटा पोजीशन वेक्टर पॉइंट पी का हमेशा ओरिजिन के रिस्पेक्ट में, ओके, क्या बनेगा, O P equal to A I cap plus B J cap, A I cap plus B J cap, because A आपको चलना है एक्स एक्सेस के along A unit, so the vector generated will be A I cap and you have to move out Y in y axis how much unit, b unit, so the vector generated will be b j cap.
J cap
Okay, so all total a OP vector equal to a i cap plus b j cap. Done. OP vector equal to a i cap plus b j cap. Clear है? तो ऐसे ही आप लिख सकते हैं। एंड यूनिट वेक्टर मैंने आपको बता ही दिया है। डायरेक्शन ये क्या कहलाते हैं, A and B, the length component of complete vector, these are called direction ratios. तो इनको देख के ही, वेक्टर को देखते ही जिस चीज़ के दर्शन होते हैं आपको किसी कंप्लीट वेक्टर को, वो क्या है, इसके डायरेक्शन रेशियोज। बिल्कुल सही, ये है डायरेक्शन रेशियोज।
ठीक है? और इसका जो यूनिट वेक्टर आप निकालोगे उसके जो लेंथ कंपोनेंट बनेंगे ओपी कैप के, वो बनेंगे डायरेक्शन कोसाइंस। क्या बनेंगे? डायरेक्शन कोसाइंस। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? यस। तो एक चलिए अब थ्री डी में आ जाते हैं डायरेक्टली। अब थ्री डी, इसके बाद थ्री डी शुरू हो जाती है यहाँ से। तो थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री में हम वेक्टर को किस तरीके से प्रेजेंट करेंगे। सो, ये मेरे पास सिस्टम है थ्री डायमेंशनल कोऑर्डिनेट सिस्टम, है ना, three dimensional Cartesian coordinate system. तो दिस इज, ये देखिए, कल जैसे ही, जैसे कल मैंने आपको लैपटॉप की स्क्रीन के बारे में बताया था, वैसे ही एक बार फिर से अपनी लैपटॉप की स्क्रीन को समझिए, ठीक है। एक एक्सेस आपका एक्स एक्सेस है, क्लियर हो गया। सामने वाला एक्सेस आपका वाई एक्सेस है, जिस प्लेन पे आप काम करने जा रहे हो। और ये एक्सेस कौन सा है बेटा? जेड एक्सेस है। अब तीनों एक्सेस आपको दिखाई दे रहे होंगे, दिख गया जी, है ना। तो ये जेड एक्सेस है और ये जो बन रहे हैं बेटा ये अलग अलग प्लेन है। क्या है ये? अलग अलग प्लेन है। इसको कर देंगे तो आपको एक तरफ का कमरा सा दिख रहा होगा। अब दिख रहा कि नहीं दिख रहा है? यस। तो देखिए एक्स एक्सेस के अलोंग जो यूनिट वेक्टर होता है that is I cap, Y axis के अलोंग यूनिट वेक्टर होता है जे कैप, और जेड एक्सेस के अलोंग क्या होता है बेटा? के कैप, ठीक है। तो अब आप यदि मान लीजिए आप यहाँ पे बैठे हैं और आप पंखे की टिप पर पहुँचना चाहते हैं और ये आपका ओरिजिन है, ये वाला part O zero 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 zero, because आपने कुछ नहीं मूव किया है, ओके। तो ओ, ओ का पोजीशन वेक्टर क्या होगा? Zero I cap plus zero J cap plus zero K cap. So what is this? Is zero I cap plus zero J cap plus zero K cap, ठीक है। अब आपको पंखे की टिप पर आना है तो सबसे पहले कुछ एक्स एक्सिस पे आइए। तो सपोज मेरे इस कमरे में पंखा एक्स एक्सिस में कितने यूनिट पे लगा है? सात यूनिट पे। कितने यूनिट पे बेटा? सात। तो first you have to come the point seven comma zero comma zero, because on X axis केवल क्या होगा, एक्स का कंपोनेंट ही जिंदा रहेगा, बाकी वाई और जेड क्या रहेंगे? जीरो रहेंगे। So first your component is seven comma zero comma zero. Now the vector generated, इसको ओ ए ले लो, this is O, this is point A. So O A vector equal to बेटा कितना होगा? सेवन आई कैप। कितना होगा? सेवन आई कैप।
आई कैप
अब देखिए थोड़ा सा वाई एक्सेस में जाइए तो सात से चल करके थोड़ा सा आगे आ जाइए, कितने यूनिट है? चार यूनिट। कितने यूनिट है?
चार
चार यूनिट। मान लीजिए चार यूनिट आपको आगे आना पड़ा है ज़मीन में, यहाँ पे ये देखिए ऐसे आगे की तरफ। So along the Y axis तो आपने चार यूनिट मूव किया है, तो वन यूनिट का वेक्टर जे कैप है, तो चार यूनिट का कितना हो जाएगा बेटा बताइए? ये ए पे थे, आप बी पे आ जाएंगे, तो चार यूनिट का हो जाएगा फोर जे कैप। कितना हो जाएगा बेटा? फोर जे कैप। तो ए बी इक्वल टू हो जाएगा कितना? फोर जे कैप। क्लियर कि नॉट क्लियर? अब देखिए अब आपको ऊपर जाना है, अब आपको कहाँ जाना है? ऊपर, बिकॉज पंखे के टिप पर चलना है, पंखे के टिप पर पहुंचना आपको। तो ये ऊपर जाएंगे तो कितने यूनिट लगा है? फाइव यूनिट। कितने यूनिट लगा है? तो यहीं से आप ऊपर की तरफ मूव कर जाएंगे। ये देखिए पाँच यूनिट ऊपर, और आप पहुंच चुके हैं, पंखे पर पहुंच चुके हैं आप, हवा में पहुंच चुके हैं आप, ठीक है ना।
बोलिए क्लियर हुआ? तो आप यहाँ पर पहुँच चुके हैं। कितना यूनिट आपने चले हैं? फाइव यूनिट चले हैं। तो एज अ कोऑर्डिनेट सिस्टम जो है आप पहुँच चुके हैं seven comma four comma five पे। Seven comma four comma five पे। बट वेक्टोरियली आपने बी से सी तक रीच किया आपने, तो बेटा जो बी सी वेक्टर होगा वो कितना होगा बेटा? फाइव के कैप होगा कि नहीं होगा?
हाँ
फाइव के कैप। अब इस पॉइंट को पोजिशनेट करना है, याद रखिए मैं बना टू डी रहा हूँ मगर ये हवा में है सब कुछ, इसलिए किसमें है बेटा? थ्री डी में है। किसमें है? थ्री डी में। अब इस पॉइंट को आपको पोजिशनेट करना है, तो आपने इसको ओरिजिन से मिला दिया, because with respect to origin कर रहे हैं, विद रिस्पेक्ट टू क्या कर रहे हैं? ओरिजिन। तो ये बेटा जो कंप्लीट वेक्टर है आपका ओ सी वेक्टर बन जाएगा। क्या बन जाएगा? ओ सी। तो मैंने आपको ट्रायंगल लॉ पढ़ाया है कि लगातार वेक्टर का सम, तो सबसे पहले आप ओ से ए गए हैं, फिर ए से बी गए हैं, और फिर कहाँ बी से सी गए हैं। समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा है?
हाँ
तो ये तीनों वेक्टर का आपने सम कर दिया। So what is O C vector? This is equals to seven i cap plus four j cap plus five k cap.
के
Clear हो गया? सो दिस इज द तीनों का जो पोजीशन वेक्टर बनेगा इस पॉइंट का, सी पॉइंट का, वो ये होगा ओ सी। क्लियर? आप इसको स्मॉल लेटर जो भी देना हो ए बी सी डी से डिनोट भी कर सकते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। What are the direction ratios? The full length component are seven comma four comma five. Direction ratios क्या है? Seven comma four comma five, ठीक है ना। तो A B C, A B C, these are the direction ratios. कोई दिक्कत? तो ये हो गया डायरेक्शन रेशियोज। अब देखिए, अब हम पढ़ते हैं इसके बाद, अब हम थ्री डी तो आ ही चुके हैं, हम जान चुके हैं कि ये थ्री डी है। डायरेक्शन कोसाइन निकालने के लिए अब देखिए ये कंप्लीट वेक्टर था अपना, दिस इज कंप्लीट वेक्टर, ये मैंने बनाया था। कहाँ से चले थे बेटा? ओ से चले थे। कहाँ तक चले थे बेटा? सी पॉइंट तक चले थे। एंड सी पॉइंट क्या था? Three comma four comma five. तो हमारा जो, अ, वेक्टर है that is generated vector O C vector equal to three i cap plus four j cap plus कितना? फाइव के कैप। नाउ इसकी लेंथ निकाल लेते हैं, तो ओ सी का magnitude that is also represented single O C equal to under root of three का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर प्लस कितना बेटा? फाइव का स्क्वायर। ओके, ये, ये डायरेक्शन रेशियोज है ना। चलिए ये हो गया, ओ सी हो गया, इसको सॉल्व कर देता हूँ मैं। तो थ्री का square equals to nine plus sixteen plus twenty five, तो twenty five plus twenty five equal to root fifty, root fifty होगा कि नहीं होगा?
fifty हाँ
रूट फिफ्टी, भाई ये भी पच्चीस, सोलह, नौ, पच्चीस, पचास हो गए। और रूट फिफ्टी को मैं क्या लिख सकता हूँ? पच्चीस गुणे दो, so that is equals to five root two, five root two unit. This is the length of this vector, ये इस लेंथ है वेक्टर की लेंथ है। अब मुझे निकालना है इसका यूनिट वेक्टर क्या होगा, तो इसके यूनिट वेक्टर कंपोनेंट मुझे दिखाने हैं, मतलब एल एम एन मुझे आपको देना है। What are the direction cosines, what are the direction.
उसे
चलिए बहुत बढ़िया। आ, आप देखिए यदि मैं, हाँ, ठीक है कोई बात नहीं, अभी बाद में दिखा देते हैं उस चीज़ को। तो मुझे इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट चाहिए है, तो मैं क्या करूँगा, ओ सी कैप निकालूंगा। क्या निकालूंगा? ओ सी कैप। तो O C cap equal to given vector upon इसका मैग्नीट्यूड। तो मैग्नीट्यूड कितना आ गया है, फाइव रूट टू। यहाँ पे एक लाइन और बढ़ा देना चाहिए मुझे। Given vector upon O C का vector magnitude, clear. So O C vector equal to कितना है बेटा, three I cap plus four J cap plus five K cap whole divided by under root of three का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर प्लस फाइव का square, clear. So three I cap plus four J cap plus five K cap divided by under root of fifty, वही आ गया, क्लियर है, जिसको हम फाइव रूट टू लिख सकते हैं। So three I cap plus four J cap plus five K cap whole divided by five root two. बेटा आप कंपोनेंट बना लीजिए। सो देखिए क्या बनेगा, three by five root two I cap plus four by five root two J cap plus five by five root two K cap. बोलो क्लियर है। सो ये जो बन गए हैं ये लेंथ कंपोनेंट है किसके, फुल वेक्टर के कि यूनिट वेक्टर के?
Yes. Full
फुल वेक्टर के हैं। क्या कर रहे हो भाई, ओ सी कैप है, यूनिट वेक्टर है, क्या है ये, unit vector.
अच्छा unit unit
So these are called L M N. क्या है ये, L M N, समझ गए।
L M N
ये यूनिट वेक्टर के लेंथ कंपोनेंट है, किसके हैं, यूनिट वेक्टर के ये लेंथ कंपोनेंट है।
unit
जो वेक्टर बना है ये यूनिट वेक्टर के लेंथ कंपोनेंट है। Three upon five by two I cap plus four upon five by two, five root two J cap plus, five upon five root two K cap बन जाएगा।
हाँ
तो ये एल कितना हो गया बेटा, three upon five root two, M कितना हो गया बेटा, four upon five root two, और एन कितना हो गया, five upon five root two.
five five
Clear. Okay, so ये वेक्टर क्या बनता है actually, this vector is represented by L I cap plus M J cap plus N K cap, L I cap plus M J cap plus N K cap.
ठीक है
Done.
नहीं
देखिए अभी जो आपने देखा वेक्टर, जो कंप्लीट वेक्टर था वो किस तरीके से था। कंप्लीट वेक्टर ये था O, O point zero zero zero, that is origin, and यहाँ पे जो पॉइंट पी था वो क्या था, थ्री फोर फाइव, पी था या सी था कोई फर्क नहीं पड़ता। ओके, थ्री फोर फाइव। तो आपका यहाँ जो वेक्टर बना O P cap, O P cap, उसके कोऑर्डिनेट्स मैंने आपको बताए थे क्या होते हैं, L M N, L M N.
क्या N
L आपका निकला था three upon five root two, M आपका निकला था कितना, four upon five root two, और एन आपका निकला था कितना, Five upon five root two. Clear है? तो यदि मैं अब इन जनरल बात करूँ बेटा, तो इन जनरल देखिए बेटा, अगर ये ओरिजिन है, this is zero zero zero, तो ये वाले कोऑर्डिनेट क्या हुआ करते हैं बेटा? A I cap plus B J cap plus C K cap, A I cap plus B J cap plus C K cap. ये ये इसके, ये इसका टोटल वेक्टर होता है, टोटल वेक्टर, ओके, जिसे आप ओ पी भी ले सकते हैं, और ओ पी का मैं नाम फिलहाल आर वेक्टर मान रहा हूँ। क्या मान रहा हूँ बेटा? आर वेक्टर। तो ओ पी जो है आर वेक्टर के इक्वल है, O P is equal to R vector and this is equals to, मैं लिख सकता हूँ ओ पी वेक्टर कह लो या आर वेक्टर कह लो, is equals to A I cap plus B J cap plus C K cap. Clear ना? ओ पी में अगर ओ पी मॉड का डिवाइड कर दोगे, ओ पी मॉड कितना होगा? O P mod vector O P equal to हो जाएगा under root A square plus B square plus C square. Clear? A square plus B square plus C square. Now OP cap, OP cap equals to AI cap plus BJ cap plus CK cap whole divided by mod of OP. होता है कि नहीं होता भाई? OP cap equal to कितना होता है? वेक्टर अपॉन उसका मैग्नीट्यूड। क्लियर? OP को मैंने क्या माना है? वेक्टर R, और इसके मैग्नीट्यूड को क्या लेंगे? मॉड R। क्लियर? तो अपॉन में क्या हो जाएगा बेटा? Under root A square plus B square plus C square. Clear? तो ये अब इसको डिस्ट्रीब्यूट कर दोगे तो क्या बन जाएगा? A upon under root A square plus B square plus C square. Clear? I cap plus B upon under root A square plus B square plus C square J cap plus C upon under root A square plus B square plus C square K cap. बेटा this is called L, this is called M and this part is called N. So इसको आप एल एम एन आइडेंटिफाई कर लीजिए, लिख भी लीजिए, याद भी कर लीजिए। एल इज इक्वल्स टू हो जाता है ए अपॉन ए अपॉन उसका magnitude A square plus B square plus C square. M is equals to B upon under root A square plus B square plus C square and N equals to C upon under root A square plus B square plus C square. अगर आप इन सिंबल को एल एम एन लिख दें तो देखिए क्या हो जाएगा, ये अपने पास ये बन जाएगा L I cap plus M J cap plus N K cap. समझ गए? What is this? This is O P cap. क्या है बेटा ये? ओ पी कैप। तो बेटा ये यूनिट वेक्टर बन गया जिसके कोऑर्डिनेट होते हैं एल एम एन। ठीक है, चलिए मॉड निकाल लेते हैं कि लेंथ बता देते हैं आपको। हम कहते तो कि इसकी यूनिट वेक्टर एल वन आएगी, बट देख लेते हैं मॉड। तो ओ पी कैप का मॉड इक्वल्स टू हो जाएगा under root L square plus M square plus कितना हो गया? एन स्क्वायर। क्लियर है? O P cap, O P cap. अब आपको पता है कि O P cap is a unit vector और किसी भी यूनिट वेक्टर की लेंथ कितनी होती है? वन। तो one is equals to L square plus M square plus कितना? एन स्क्वायर का ओवर रूट स्क्वायर कर दीजिए दोनों तरफ, तो L square plus N M square plus N square equal to कितना आ जाएगा बेटा?
वन आ जाएगा। Very important identity, L square plus M square plus N square equal to one. Done, clear है? सो, बेटा ये अपने पास में, अम, जो है अपने पास में बन चुके हैं direction ratios and direction cosines, मैंने आपको कंप्लीट पढ़ा दिया है। ठीक है बेटा, चलिए कुछ कोऑर्डिनेट प्लेन्स देख लेते हैं। कोऑर्डिनेट प्लेन में कुछ वेक्टर्स आपके बनते हैं वो भी देख लेते हैं। तो ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और ये कौन सा एक्सिस है बेटा? जेड एक्सिस। तो प्लेन का नाम होता है बेटा, हर प्लेन का एक नेम होता है। ये कौन सा प्लेन है बेटा? इसमें एक्स है और वाई इन्वॉल्व है। So this plane is called X Y plane. कौन सा प्लेन है बेटा?
X Y
हाँ, तो बेटा इस प्लेन में कहीं पे भी जाओगे तो आपको एक्स मिलेगा, वाई मिलेगा, मगर जेड कितना होगा? क्योंकि हाइट कुछ है ही नहीं है। ये वाला जो प्लेन जो आपकी दीवार है, जो आपकी क्या है दीवार, ये कौन सा प्लेन है बेटा? X Z plane, X Z plane. तो एक्स जेड प्लेन में बेटा आपको एक्स मिलेगा, वाई नहीं मिलेगा और जेड मिलेगा। क्लियर? तो इसका इक्वेशन क्या हो जाएगा? In everywhere y equal to zero. इस प्लेन के अंदर हर पॉइंट पे वाई इक्वल टू क्या होगा?
zero
जीरो होगा। इस प्लेन के अंदर हर पॉइंट पे जेड इक्वल टू क्या होगा? थर्ड प्लेन पे आ जाइए, आपकी लेफ्ट वाली दीवार, जैसे बच्चे आप लोग बैठे हुए हैं, आपकी लेफ्ट में दीवार होगी, ये नो। तो लेफ्ट में जो भी दीवार है उसमें देखिए वाई प्रेजेंट होगा, जेड प्रेजेंट होगा, बट एक्स तो प्रेजेंट होगा नहीं क्योंकि आप राइट वर्ड कुछ चले ही नहीं हो। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? Zero comma Y comma Z. तो इस प्लेन का इक्वेशन क्या बनेगा? एक्स इक्वल टू zero.
zero
देख लीजिए ध्यान से, ये बन जाएगा आपका एक्स इक्वल टू जीरो। ठीक है, अब हम बता देते हैं एक्सिस के इक्वेशन। किसके इक्वेशन? एक्सिस के। देखिए तो ये आपके सामने एक्स एक्सिस है। क्या है आपके सामने? एक्स एक्सिस। जब आप चलते हैं तो ये पॉइंट क्या बनता है? One comma zero comma zero. ये पॉइंट क्या बनता है? Two comma zero comma zero. Okay, तो एक्स एक्सिस में everywhere y equal to zero और जेड इक्वल टू जीरो। बोलिए होता है कि नहीं होता? हाँ, मतलब दो कोऑर्डिनेट यहाँ पे जीरो। ये कौन सा एक्सिस है? वाई एक्सिस। यदि आप यहाँ का पॉइंट देखेंगे तो कैसा होगा बताइए? जीरो वन जीरो होगा कि नहीं होगा? क्योंकि वाई बस में पोजीशन आएगी, बाकी तो दोनों जीरो रहेंगी। तो इसका जनरल पॉइंट कैसा दिख, इसका इक्वेशन क्या बनेगा बेटा? इसमें x इक्वल टू जीरो और z equal to zero.
zero
Combinedly हमने पढ़ रखा है बेटा अभी pair of straight line x z equal to zero, तो कंफ्यूज नहीं होंगे, दोनों जीरो हो जाएंगे, एक्स भी और जेड भी।
zero
यहाँ पे भी एक्स वाई इक्वल टू कितना? जीरो। सो कोई आपसे बोले x into y equal to zero किसका इक्वेशन है भाई साहब? ओहो सॉरी, जेड लिखना था। X into z equal to zero किसका इक्वेशन है? वाई एक्स, एक्स किसका इक्वेशन है?
X Y
ये वाई एक्सिस का। मैंने यहाँ पे जेड लिख दिया ना, मैंने यहाँ पे क्या लिख दिया? जेड लिख दिया। मुझे लिखना था वाई इंटू जेड। क्या लिखना था? ये वाई है, यहाँ पे वाई भी जीरो है, जेड भी जीरो है, तो y into z equal to zero किसका इक्वेशन है? एक्स एक्सिस का। किसका है?
X
एक्स एक्सिस का। ऊपर जेड पे आ जाइए, तो जेड पे देखिए, जेड एक्सिस पे आप चलेंगे तो जेड बस बचेगा, बट एक्स कितना होगा? जीरो, और वाई कितना होगा? आ गया समझ में? सो ये बेटा एक्सिस भी हो गए, सब कुछ हो गया, ठीक है। डिस्टेंस भी बता दी हमने, क्लियर हो गया। डिस्टेंस भी बता दी, क्लियर हो जाएगा ना? ओके, एक छोटा सा पॉइंट और है, वो कभी-कभी आ जाता है बेटा, देखिए। हाँ, ये हमारे पास हवा में कोई point P X comma Y comma Z है। मैं बोल रहा हूँ इस प्लेन की मेरी एक्स वाई से डिस्टेंस क्या होगी, किससे बेटा? एक्स वाई से। तो ये एक्स वाई प्लेन है, मैं हवा मैंने पंखे से इस पे परपेंडिकुलर खींचा, ये देखिए परपेंडिकुलर खींचा मैंने, किस पे गिरा? एक्स वाई प्लेन पे। किस पे गिरा बेटा? अब मुझे बताइए अगर ये कोऑर्डिनेट एक्स है तो एक्स का कोऑर्डिनेट कितना होगा? एक्स ही होगा इसका, बोलिए यस कि नो। अगर इसमें आप वाई डिस्टेंस आगे हो, यहाँ पे वाई आगे हो पीछे से, तो इसमें भी तो आप वाई ही आगे होगे। हाँ, जेड में आपका यहाँ पे जेड है because आपने हाइट ट्रेवल करी है, बट यहाँ पे जेड कितना होगा? जीरो। जेड कितना होगा? आपको इस पॉइंट की एक्स वाई प्लेन से डिस्टेंस चाहिए है, एक्स वाई प्लेन से डिस्टेंस, तो डिस्टेंस कितनी है बताइए? केवल जेड कोऑर्डिनेट है कि नहीं है? बस जितना जो नहीं है वही डिस्टेंस है। तो एक्स वाई प्लेन से जो डिस्टेंस होगी वो किस कितनी होगी? जेड कोऑर्डिनेट। तो यदि कोई आपसे पूछा जाए distance of point P X Y Z, okay, distance of point P of X Y Z from, देखिए फर्स्ट पॉइंट है एक्स वाई प्लेन, कौन सा प्लेन बेटा? एक्स वाई प्लेन। तो एक्स वाई प्लेन से डिस्टेंस कितनी होगी बताइए? मॉड जेड होगी। सेकेंड वाई जेड प्लेन, बताइए वाई जेड प्लेन से डिस्टेंस कितनी होगी? ओनली एक्स। और थर्ड है X Z plane, X Z plane से डिस्टेंस कितनी होगी? मॉड वाई। समझ में आ गया जी? तीनों चीज़ें एकदम क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया। तो अब अब हम पढ़ते हैं डिस्टेंस फॉर्मूला और बनाएंगे डिस्प्लेसमेंट वेक्टर। चलिए गाइस नेक्स्ट है, अगला टॉपिक है हमारा डिस्प्लेसमेंट वेक्टर। डिस्प्लेसमेंट वेक्टर अभी तक क्या पढ़ा था हमने? Position vector, displacement vector. Okay, so what is displacement vector, इसको हम पहले समझते हैं डिस्प्लेसमेंट वेक्टर कैसे बनेगा। देखिए बेटा, आपके, आप एक थ्री डी स्पेस में हैं, ओके, आप एक थ्री डी स्पेस में हैं, एक्स वाई जेड एक्सेस है। अब मैं थ्री डी को टू डी भी बना दूं तो ज़्यादा पीछे नहीं लगेगा आप लोग, क्योंकि बार बार एक्सेस बनाने में एक तो ये बहुत स्मूथ चलता है पेन, कॉपी नहीं है कि बिल्कुल एकदम फ्लुएंट चले, ठीक है। तो चलिए अब जो भी है ठीक है। ये अपने पास में टू डायमेंशनल एक्सेस मैंने एक्स दे रखा है, इसको जेड दे रखा है, या वाई दे रखा है, इसको जेड दे रखा है, ये लो जी, ठीक है। आप समझ लीजिए आप स्पेस में हैं और आपके पास एक पहला पॉइंट है बेटा पी। पहला पॉइंट क्या है? पी है पहला पॉइंट। ये पॉइंट आप मूव कर रहे हैं पॉइंट पी से, ओके। ये पॉइंट आपके पास पी है and the positions of the coordinates of this point are P X one comma Y one comma Z one. तो सबसे पहले भैया पी का ठिकाना बताइए, ठिकाना मीन्स पोजीशन वेक्टर। तो ओ से पी को ज्वाइन कर दीजिए बेटा जी, लो भाई ऐसा हो गया। अब मैं बदल भी नहीं सकता हूँ तो मेरे को मेरा पॉइंट ही शिफ्ट करना पड़ेगा, चलेगा ना बच्चों? पॉइंट पी मेरा यहाँ आ चुका है, ठीक है। और क्या है भाई तुम्हारी तमन्ना? तमन्ना ये है कि पी से लेकर के क्यू जाना है। कहाँ जाना है? क्यू। पी से लेके कहाँ जाना है? क्यू जाना है। And the coordinate of point Q are x two y two z two. Clear? तो आपको पी से लेके क्यू जाना है। तो पी का पोजीशन वेक्टर क्या है बच्चों? पी का position vector that is O P vector equal to x one i cap plus y one j cap plus z one k cap. बोलिए यस कि नो? ये पी का पोजीशन वेक्टर है। क्लियर कि नॉट क्लियर? ये, ये पी क्यू है बेटा, ये क्या है? ओ पी वेक्टर हो गया। और ये हमको पी क्यू पता लगाना है, पी क्यू पता लगाना है। देन ओ क्यू भी बेटा क्यू, क्यू पॉइंट बैठा तो उसका भी कुछ ठिकाना होगा, तो क्यू का पोजीशन वेक्टर मैं बता देता हूँ। क्यू का भी मैं पोजीशन वेक्टर आपको बता देता हूँ कि क्यू का पोजीशन वेक्टर क्या है। ये लीजिए जी, ये बन गया क्यू का position vector O Q vector. क्या बन गया बेटा? O Q vector. O Q vector equal to x two i cap plus y two j cap plus z two k cap. Clear है कि नहीं क्लियर है? नाउ बेटा अब आप ट्रायंगल लॉ आपको याद है कि ट्रायंगल लॉ में रहा है कि दो लगातार वेक्टर का सम तीसरे के रिजल्ट के इक्वल होता था, याद है? सो, यहाँ दो लगातार कौन है? ओ पी और O Q. So I can say O P vector plus P Q vector, O Q बोल गया, माफ कीजिएगा, O P plus P Q equal to क्या हो जाएगा माय डियर? ओ क्यू हो जाएगा। क्या हो जाएगा? O Q. So P Q क्यों ना लिखा जाए, P Q equal to O Q minus O P, O Q minus O P. एक फॉर्मूला यहाँ पर आपके सामने बन रहा है, देखिए क्या बन रहा है फॉर्मूला। पी क्यू मतलब पी से लेके क्यू तक जाने वाला वेक्टर इक्वल टू बाद वाला पोजीशन वेक्टर। देखिए पहले बाद में आया है और पहले क्यू आया है, तो क्यू का पोजीशन वेक्टर क्यू बाद में है, बाद वाला माइनस पहले वाला, मतलब फाइनल माइनस इनिशियल। जी हाँ, अब चलिए हम वेक्टर बना देते हैं फाइनल माइनस इनिशियल का। तो बेटा P Q vector equal to कितना बन जाएगा? ओ क्यू रख दो भाई, ओ क्यू क्या है, ये ओ क्यू ले लो, है ना, ओ क्यू रख दो भैया, x two i cap plus y two j cap plus z two k cap, this is O Q. O P क्या है बेटा, x one i cap plus y one j cap plus z one k cap. क्यों भाई, है कि नहीं है? बस कुछ नहीं बेटा, माइनस कर दो, तो P Q vector equal to क्या बन जाएगा बेटा, x two minus x one difference of x coordinate i cap plus difference of y coordinate j cap plus difference of z coordinate k cap. बोलिए क्लियर हो गया? So this is called displacement vector. क्या है बेटा ये? डिस्प्लेसमेंट वेक्टर। क्लियर है? अब बेटा देखो यहाँ पर इसके लेंथ कंपोनेंट क्या बन रहे हैं, ये आपको वेक्टर से दिखाई देंगे। यहाँ पर इसके लेंथ कंपोनेंट बन रहे हैं ये वाला, ये वाला और ये वाला। तो इनको हम क्या बोलते हैं? डायरेक्शन रेशियोज। क्या बोलते हैं बेटा?
रेशियो। समझ में आ गया? तो यदि मैं लिखूँगा A, A means direction ratios, x two minus x one, B का मतलब direction ratios y two minus y one, और सी भी डायरेक्शन रेशियोज है, that is Z, Z two minus Z one. So A B equal to Y two minus Y one and C equal to Z two minus Z one. बोलो क्लियर कि not clear? These are called A B C. क्या है ये बेटा?
A B C.
A B C. These are called A B C. Any problem? तो ये हमारे पास बेटा इनके लेंथ कंपोनेंट आ चुके हैं वेक्टर के, कोई दिक्कत? ठीक है। अगर आपसे कोई बोले कि इसका मैग्नीट्यूड निकाल दो, मुझे लेंथ फार्मूला चाहिए है, तो बेटा सो सिंपल, पी क्यू का मॉड, पी क्यू का मॉड करते क्या हैं हम, हम हमेशा यही करते हैं पी क्यू का मॉड लेंथ निकालने के लिए कि ये जो कंपोनेंट होते हैं इनका स्क्वायर कर देते हैं।
Mod
क्या कर देते हैं इनका?
square.
और रूट ले लेते हैं। तो x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर और plus z two minus z one का स्क्वायर। बेटा क्योंकि स्क्वायर लगा है तो आप x one minus x two कर दो तो भी कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि टू माइनस थ्री का स्क्वायर और थ्री माइनस टू का स्क्वायर एक ही बनेगा, तो गलती की कोई गुंजाइश है ही नहीं यहाँ पे, समझ गए ना। तो बाद वाला पॉइंट माइनस पहला वाला पॉइंट का होल स्क्वायर कर देंगे तो ये आपकी क्या निकल जाएगी, डिस्टेंस आ जाएगी। क्या आ जाएगी?
Distance.
क्लियर है? और अगर इसी के डायरेक्शन आपको ये चाहिए हो, जैसे आपका कंप्लीट पी क्यू वेक्टर आया है, ये है complete, this point is P and this point is Q, so the total length are called A B C. Length component क्या कहला गए थे? A B C. But इसका यूनिट वेक्टर जो जनरेट होगा बेटा, that you can write P Q cap, उसके लेंथ कंपोनेंट क्या होंगे? एल एम एन। तो मैं लिख देता हूँ आपके लिए L M N. L equal to क्या होता है बेटा, पढ़ाया था मैंने, A upon under root A square plus B square plus C square, याद है आपको? L equal to A upon, तो बेटा यहाँ पे ए कितना आया है, x two minus x one upon ये बेटा पूरी की पूरी यही वाली रामायण देखी है आपने, है ना, x two minus x one का whole square, y two minus y one का whole square plus z two minus z one का होल स्क्वायर, ठीक है ना। तो अगर आपको ये चीज़ याद है तो फिर तो ये बन ही जाएगी। सिमिलरली बेटा एम कितना आया था, बी अपॉन यही वाला अंडर रूट, क्लियर है। तो क्या हो जाएगा बेटा यहाँ पे y two minus y one और नीचे सेम टू सेम रहेगा। और यहाँ पे एन कितना आया था बेटा, c upon under root A square plus B square plus C square, तो यहाँ पे आ जाएगा z two minus z one और नीचे बिल्कुल का बिल्कुल सेम रहेगा। बोलिए कोई दिक्कत? ठीक है ना। अब इसमें एक थोड़ा सा ऑक्टेंट सिस्टम आ जाता है, कुछ ज़्यादा खतरनाक नहीं है, आपको बनना भी चाहिए और इजी भी है। देखिए जैसे टू डायमेंशनल कोऑर्डिनेट में, ये थोड़ी सी थ्री डी वाली बात है, आपको दिखा भी दूँगा मैं। टू डायमेंशन कोऑर्डिनेट में बेटा चार हिस्से बढ़ते हैं। कितने हिस्से बढ़ते हैं? चार हिस्से बढ़ते हैं। तो बेटा ये कहलाता है क्वाड्रेंट। क्वाड्र, क्वाड यानी कि चार, क्वाड यानी कि चार। बेटा थ्री डी में ध्यान दो, एक, एक और आ जाता है ये इस तरीके से, एक एक्सेस और आ जाता है, ठीक है ना, एक एक्सेस और आ जाता है। अब आप समझो थोड़ा सा, ये, अ, ऐसे नहीं समझ में आएगा।
देखिए इसको ऐसे समझो आप कि एक आपके पास कोई, एक आपके पास कोई प्लेन शीट है, एक आपके पास कोई प्लेन शीट है। तो बेटा देखो ये एक एक आपके पास कोई प्लेन शीट है, ये एक्स वाई प्लेन बन गया। क्या बन गया बेटा ये? एक्स वाई प्लेन। क्या बन गया ये? X Y plane. इसके ऊपर एक प्लेन शीट आप और रख दो, इसके ऊपर आप एक प्लेन शीट ऐसी रख दो खड़े टाइप से, ये इस तरीके से, ठीक है। और उसके ऊपर एक प्लेन शीट आप इस तरीके से रख दो। आप क्या सोच पा रहे हो कि इसके कितने हिस्से बनेंगे इस कमरे के? आठ हिस्से। कितने हिस्से? आठ हिस्से। इनको हम बोलते हैं ऑक्टेंट्स। क्या बोलते हैं इनको? ऑक्टेंट्स। जरा रुकें एक मिनट। हाँ, आ, अब देखिए बच्चों आपको इस चीज़ से क्लियर हो जाएगा। ये एक्स एक्सिस है, आ, ये वाई एक्सिस ऊपर है, ये जेड एक्सिस पीछे जा रहा है। देखिए टोटल आठ कमरे बन रहे हैं, बन रहे हैं कि नहीं बन रहे हैं? देखिए एक आगे वाला कमरा है जो आपको दिख रहा है, ओके। ये देखिए एक कमरा जो आपको ये आगे वाला दिख रहा है, ये ऐसा वाला दिखा कि नहीं दिखा बच्चों? बोलो भाई। हाँ, ये आगे वाला कमरा है। अगर मैं बताऊं इसमें साइन एक्स का, वाई का, जेड का, तो एक्स भी पॉजिटिव है, एक्स पॉजिटिव है, वाई क्या है, वाई भी पॉजिटिव है ऊपर, और जेड भी बाहर निकल रहा है, तो क्या है, प्लस प्लस प्लस। समझ में आ गया? तो ये कहलाता है बेटा फर्स्ट ऑक्टेंट। क्या कहलाता है ये? First octant. इसको हम बेटा बोलते हैं फर्स्ट ऑक्टेंट। सेकेंड ऑक्टेंट में जाइए बेटा, इस वाले कमरे में आ जाइए, तो एक्स निगेटिव हो गया है बट वाई पॉजिटिव है और जेड क्या है, पॉजिटिव। तो बेटा इसमें एक्स निगेटिव है, वाई पॉजिटिव है, जेड पॉजिटिव है, ये कहलाता है सेकेंड ऑक्टेंट। क्या कहलाता है ये? Second octant. तीसरे वाले में आ जाइए बेटा, देखिए तीसरा वाला क्वाड्रेंट है, देखिए X positive, Y negative, Z positive. यहाँ पे आ जाइए, X positive, Y negative, Z positive. Y negative जाना है ना हमें, तो ये हाँ, तो ये, ये वाई निगेटिव जाना है, हाँ नेगेटिव और जेड, हाँ ये वाला बिल्कुल सही।
X Y
तो देखिए ये जो ये जो कमरा है आपका, नीचे जो जा रहा है कमरा इस तरीके से, यहाँ पे x पॉजिटिव है बट y नेगेटिव डायरेक्शन में है, तो y नेगेटिव है, और z भी क्या है बेटा, बाहर की तरफ है, तो z भी क्या है, पॉजिटिव है। तो ये कहलाता है बेटा, देखो वन टू, ये हो जाएगा थ्री और ये क्या हो जाएगा फोर। समझ में आया कि नहीं आया? क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? बन जाएगा ना। तो x positive, y negative, z positive हो गया ये। अगला नेक्स्ट देखिए fourth octant, fourth fourth octant में जाइए, देखिए x भी निगेटिव है, x भी निगेटिव है, ठीक है ना, <clears throat> और y भी, y भी निगेटिव है, और z क्या है, पॉजिटिव है, z क्या है, पॉजिटिव। तो minus minus plus, minus minus plus. अब ऐसे चार पीछे वाले जो दिख रहे हैं वो आप कवर कर लोगे, कवर कर लोगे ना, तो इनके साइन होते हैं, तो वन टू थ्री फोर, ठीक है। इसी तरह इस पीछे वाला फाइव सिक्स और सेवन और एट, तो ये होते हैं आठ हिस्से एक कोऑर्डिनेट प्लेन के, थ्री डायमेंशनल कोऑर्डिनेट प्लेन के। इनको हम बोलते हैं ऑक्टेंट्स। क्या बोलते हैं बेटा इनको हम?
Octants. Clear है? तो आपको मैंने कंपोनेंट ऑफ वेक्टर भी बता दिए हैं, कंपोनेंट भी करना मैंने आपको सिखा दिया है, आ, मैंने आपको पोजीशन वेक्टर भी पढ़ा दिया है, मैंने आपको डिस्प्लेसमेंट वेक्टर भी पढ़ा दिया है, ठीक है। और मैंने तो वही वेक्टर ज्वाइनिंग टू पॉइंट मैंने बता दिया, मतलब वही डिस्प्लेसमेंट वेक्टर बता दिया है। अब देखिए थोड़े से कंसेप्ट जो हैं हल्के से पैरेललिटी के बचे हुए हैं, पैरेललिटी के कंसेप्ट जो हैं आपको मुझे कराने हैं। देखिए पैरेललिटी का कंसेप्ट क्या है, आइए देखते हैं बच्चों। हम्म, हम्म, पैरेललिटी का कंसेप्ट क्या है? पैरेललिटी का कंसेप्ट इस तरीके से कहता है बेटा आपके लिए कि देखिए दो वेक्टर, अगर ये वेक्टर ए है और ये वेक्टर बी है बेटा, ये वेक्टर क्या है, बी है, तो आप क्या कह सकते हो कि वेक्टर बी जो है वो अगर ए के पैरेलल है, vector B is parallel to vector A, मतलब डेफिनेटली दोनों की डायरेक्शन तो सेम होंगी, मगर वेक्टर बी वेक्टर ए का कुछ टाइम्स होगा, के टाइम्स। बोलो यस और नो। या इसको उल्टा समझना है तो ये वेक्टर ए ले लो और ये वेक्टर बी ले लो, नीचे ऊपर वेक्टर ए है और वेक्टर बी है, अभी भी दोनों पैरेलल दिख रहे हैं। तो दूसरे तरीके से आप ये कह सकते हो कि वेक्टर ए जो है वेक्टर बी का कुछ टाइम्स होगा, I you can guess K times. क्या हो जाएगा बेटा, के टाइम्स।
K
तो vector A equal to K times of vector B. समझ में आ रहा है? अब आइए देखते हैं बेटा, वेक्टर ए को मैं कंपोनेंट फॉर्म में रेजोल्यूट करूंगा। क्या तीन कंपोनेंट होते हैं, A X, A Y, A Z. A X, A Y होते कि नहीं होते?
A Z
सबके मैंने बताया ना, I cap, J cap, K cap. तो मैं वेक्टर ए को लिखता हूँ, क्या होगा बेटा, A X I cap plus A Y J cap और plus A Z K cap.
K
इधर के, यहाँ क्या बन जाएगा बेटा, B X I cap plus B Y J cap और plus B Z K cap. बेटा इसको ओपन कर दो, A X I cap plus A Y J cap plus A Z K cap equal to K B X I cap plus K B Y J cap plus K B Z K cap. ठीक है बेटा, तो ए एक्स आई कैप, अब वेक्टर को कंपेयर कर दो बेटा, ये इसका आई कैप वाला पार्ट है और ये आई कैप वाला पार्ट है, तो A X I cap equal to K B X I cap.
हाँ
बोलो क्लियर कि not clear? I cap से आई कैप कैंसिल हो गया, सो रिजल्टिंग क्या बना बेटा, A X equal to K times of B X. तो A X upon B X, A X upon B X equal to कितना हो गया, के। सिमिलरली दूसरे पार्ट को कंपेयर करोगे बेटा तो क्या आ जाएगा, देखो A J equal to K times of B J, आएगा कि नहीं आएगा? तो A J upon B J equals to कितना बन गया, के। और लास्ट वाले में A, A Z upon B Z, दोनों के part A Z upon B Z, ये भी क्या बनेगा बेटा, के।
B Z
तो एक कॉमन स्टेटमेंट में लिख रहा हूं बेटा दो वेक्टर की पैरेललिटी के लिए, ए एक्स अपॉन पहले का एक्स कंपोनेंट दूसरे का एक्स कंपोनेंट, पहले का वाई कंपोनेंट दूसरे का वाई कंपोनेंट, और तीसरे का पहले का जेड कंपोनेंट और दूसरे का भी Z component, they having the same ratio, they having the Same ratio. बेटा आपके किताब में इसी बात को लिख रखा है इस तरीके से, दो vector A one upon A two equal to B one upon B two, sorry A one upon B one equal to A two upon B two equal to A one A two B one B two C one upon C two. Clear हो गया कि नहीं हुआ?
हाँ।
गलत लिख दिया मैंने। A one by A two equal to B one by B two equal to C one by C two. हाँ समझ गए ना, they having the same ratio. But यहाँ पे वेक्टर किस फॉर्म में देखेंगे? पहला वेक्टर जो होगा A equal to A one I cap plus B one J cap plus C one K cap, मतलब इसके जो कंपोनेंट होंगे वो होंगे A one B one C one. क्या होंगे? A one B one C one. और दूसरे कंपोनेंट जो होंगे that is equal to A two I cap plus B two J cap plus C two K cap. आप समझदार हैं, सीधे सीधी बात, कंपोनेंट का रेशियो सेम होना चाहिए। अगर कंपोनेंट का रेशियो सेम है तो वो क्या होंगे? पैरेलल, अदरवाइज पैरेलल नहीं होंगे। क्लियर हो गया? कोई दिक्कत?
नहीं।
तो भाई मैंने आपको यूनिट वेक्टर भी बता दिए, मैंने आपको यूनिट वेक्टर भी बता दिए। अब एक चीज और, हाँ, कोलिनियरिटी ऑफ थ्री पॉइंट्स एक और कंसेप्ट है। अगला कंसेप्ट है collinearity of three points. Collinearity of three points, समझे इस कंसेप्ट को। कोलिनियरिटी ऑफ थ्री पॉइंट्स क्या कहता है? बेटा आपके पास स्पेस में तीन पॉइंट कहीं बैठे हुए हैं, ये पहला पॉइंट है ए, ये दूसरा पॉइंट है बी और तीसरा पॉइंट है सी। बेटा अब सबसे पहले इनके पोजीशन वेक्टर बनाओगे आप ओरिजिन के रिस्पेक्ट में, कहीं ओरिजिन होगा, हमें नहीं जानना कि कहाँ बैठा है ओरिजिन, बट इसका पोजीशन वेक्टर ए पॉइंट का कितना हो जाएगा बेटा? ए कैप, ए वेक्टर कितना हो जाएगा बेटा?
A
ए वेक्टर। इसका कितना हो जाएगा बेटा? बी वेक्टर, ऐसे बनेगा। और इसका कितना हो जाएगा बेटा?
C
C vector. Clear? अब ये तीनों पॉइंट अगर कोलिनियर हैं तो ये जो तीनों वेक्टर होंगे, vector A, vector B, vector C, vector C, समझ गए ना?
C
अब देखो क्योंकि ये तीनों पॉइंट कोलिनियर हैं तो मैं क्या लिख सकता हूँ, क्योंकि तीनों वेक्टर इसके क्या हैं? कोप्लेनर हैं। क्या है तीनों वेक्टर? कोप्लेनर। और मैंने कंडीशन बताई थी कि तीनों वेक्टर लड़ झगड़ करके जीरो हो सकते हैं कोप्लेनर में। X vector A plus Y vector B plus Z vector C equal to, याद आ गया?
zero हाँ।
तो इसमें X vector A plus Y vector B plus Z vector equal to zero.
Zero
Clear? X vector A plus Y vector B plus Z vector equal to zero and X plus Y plus Z equal to zero. तो ये है बेटा कोलिनियरिटी की कंडीशन। किसकी कंडीशन है?
फोर
कोलिनियरिटी की कंडीशन है कि अगर ये पॉइंट तीनों वेक्टर जो एक ही लाइन पर बैठे हुए हैं, अगर एक कोप्लेनर है बेटा तो x vector A plus y vector B plus z vector C equal to zero and x plus y plus z equal to zero. Then चार पॉइंट की कोप्लेनरिटी मैंने आपको बता दी है कि चार पॉइंट जो होंगे vector A vector B vector C vector D जो होंगे, कंसेप्ट देखिए, हेडिंग बनाइए, coplanar of four points, four point. तो बेटा अगर चार पॉइंट कोप्लेनर है, जैसे ये एक ही प्लेन है, एक दो तीन चार, ये चार पॉइंट कोप्लेनर है, ठीक है ना। तो चार पॉइंट कोप्लेनर है तो कंसेप्ट क्या बनेगा बेटा इसमें देखिए, इसमें अगर चार पॉइंट कोप्लेनर है उनके position vector, suppose vector A है, इसका वेक्टर बी है, इसका वेक्टर सी है और इसका वेक्टर डी है, ठीक है। तो vector A plus vector B तो चार पॉइंट हैं यदि यहाँ पे, तो रूल क्या बनेगा बेटा, x vector A plus y vector B plus z vector C और plus W vector D equal to zero vector होगा, इक्वल टू जीरो वेक्टर होगा। कब? When x plus y plus z plus W equal to zero. जब चारों का सम क्या होना चाहिए? जीरो होना चाहिए। क्या होना चाहिए? चारों का सम जीरो होना चाहिए, ठीक है, कोई दिक्कत?
ज़ीरो नहीं
देन नेक्स्ट है, अगला कंसेप्ट है लीनियरली डिपेंडेंट। लीनियरली डिपेंडेंट अगला कंसेप्ट है कि वेक्टर जो है लीनियरली डिपेंडेंट कब होंगे। मैंने बताया था आपको कि एक वेक्टर आर है, आप उसको ए और बी का डिपेंडेंट कैसे लिख सकते हो। Whenever you writing R equal to x vector A plus y vector B, मतलब ए और बी के कॉम्बिनेशन से क्या बना है? आर बना है। क्या बना है? ए और बी के कॉम्बिनेशन से आर। तो बेटा यदि इसको यहाँ ले आओ या आर को इधर ले जाओ तो क्या दिखेगा बेटा, x vector A plus y vector B minus vector R equal to क्या मिल जाएगा? जीरो। क्या मिल जाएगा?
ज़ीरो
मतलब इन तीन वेक्टर की म्यूचुअल प्रोसेस से अगर जीरो आ जाता है तो इसका मतलब वो तीनों वेक्टर क्या होंगे? लीनियरली डिपेंडेंट। क्या होंगे? लीनियरली डिपेंडेंट। तो बस मैं यही कहना चाह रहा हूं कि वेक्टर ए और वेक्टर बी और वेक्टर सी अगर लीनियरली डिपेंडेंट हैं बेटा, अगर ये लीनियरली डिपेंडेंट हैं तो कंडीशन क्या बनेगी? X vector A plus y vector B plus z vector C equal to क्या होगा? जीरो होगा। क्या होगा? Equal to zero. Linearly dependent होंगे तो क्या होगा? तीनों का सम जीरो होगा। और बेटा तीन वेक्टर का सम, तीन वेक्टर का सम जीरो हो रहा, मतलब वो क्या साथ में कोप्लेनर है। क्या है ये? कोप्लेनर है। इसलिए लीनियरली डिपेंडेंट जितने वेक्टर होते हैं दे आर ऑल्सो कोप्लेनर. क्या होंगे बेटा? ये कोप्लेनर होंगे, ठीक है, कोई दिक्कत? अब यदि लीनियरली डिपेंडेंट नहीं है तो, तो क्या बोलेंगे उनको हम? लीनियरली इंडिपेंडेंट। क्या बोलेंगे हम?
लीनियरली इंडिपेंडेंट। क्या बोलेंगे? लीनियरली इंडिपेंडेंट। तो इस केस में क्या बनेगा बेटा? इस केस में बनेगा situation x vector A plus Y vector B plus Z vector C हो सकता है, हो सकता है, मगर कंडीशन क्या होगी? ये तीनों जीरो होंगे, मतलब वो नॉन कोप्लेनर होंगे। क्या होंगे? नॉन कोप्लेनर, मतलब x equal to Y equal to Z equal to zero. तो that time these are called linearly independent और ये वेक्टर क्या होंगे? नॉन कोप्लेनर। तो समझ में आ गया है कि linearly independent vector non coplanar होते हैं और लीनियरली डिपेंडेंट वेक्टर क्या होते हैं? कोप्लेनर होते हैं। क्लियर हो गया? चलिए बच्चों, तो अब इसकी प्रैक्टिस स्टार्ट की जाए। भरपूर प्रैक्टिस हमको करना है इसकी, और इसकी प्रैक्टिस होने के बाद हम सेकेंड एक्सरसाइज की तरफ मूव करेंगे। Thank you so much for being with us.